जो दड़ जकीन करता है बचनों पे पका रहता है जो खुद पका है वो दूसरे को कच्चा नहीं समझता और जो कच्चा है वो किसी को पका नहीं समझता कई वर ख्यालों में गलत चीजें आ जाती हैं इनसान के पांचार मिन्ट सुमन कर लो वो आई हुई चीजों का पाप आपको नहीं लगेगा पल में खतम हो जाएगा इस से असान तरीका और क्या हो सकता भई हाँ जो ख्याल आए गलत उनके उनसार चलो मत ये जरूरी है गलत विचारा आया किसी के परती किसी के लिए आप उसके उपर चलने लग जाते हो तो फिर पाप के अधिकारी कहीं न कहीं बनना शुरू हो जाते हो विचारों का आना जाना ये तो चलता रहता है मन काबू तो बड़ो बड़ों के नहीं आता मन को तो कंट्रोल करना है तो कम से कम दो गंटे सुबो, दो गंटे शाम सुमन करो सेवा करो दड़ जकीन होना चाहिए तो जकीनन मन कंट्रोल होगा और फिर विचारों का अच्छे विचारों का दान परदान होता रहेगा बुरे विचार खत्म होते चले जाएंगे